तीन जुलाई को राजिस्थान विधान सभा का दूसरा सत्र शुरू हुआ था और पहले दिन से ही नेता पृति पक्ष्टी कराम जूली सक्रिया नजर आया अब सौंबार यानि आज राजिस्थान विधान सभा में शुरू निकाल की कारवाई शुरू होते ही हंगामा हो गय दरसल नेता पृति पक्ष्टी कराम जूली ने बजट की योजनाओं का मुद्दा उठाया जिस पर खूब हंगामा हुआ बात इतनी बढ़ गई कि जूली ने इस स्पीकर से सरकार को पावंद करने की मांग कर दी और फिर सदन में भी संवदान बचाओं के नारे गूजने इस हंगामे के भी जूली ने इस स्पीकर से पूछा कि वो बजट की योजनाओं को पास कराने के लिए मद्दान क्यों नहीं करवा रहे हैं नमस्कार मैं हूँ शेग जूही आप देख रहे हैं धरनगरी नीज यह अंगामाटी कराम जूली के उस आरोप के बाद शुरू हुआ जिसमें उन्होंने प्रदेश की भज़ुलाल सरकार पर कॉंग्रिस के विधायकों की अंदेखी करने कीम बात रही जूली ने कहां नियम के अनुसार सरकारे का बज़ट बनाने से पहले राज्य सरकार हर शेतर के स्थानी प्रतिनीदी से सुजाव मांगती है और फिर जरूरत के अनुसार उन्हें बज़ट में शामल करती है मागर वज़णलाल सरकार ने कॉंग्रिस विधायकों से कोई सुजाव नहीं मांगे उनकी जगहां उसी शेतर के हारे हुए बिज़ेपी प्रतियाशी से सुजाव लेकर बज़ट की योजना बनाई गई ऐसा पहली बार हुआ है और ये नियमों का उलंगन है जूली आगे बोले विधान सबा का सबसे बड़ा सदस्य विधायक होता है जिसे महां की जनता चुनती है लेकिन पहली बार विधायक की सला ना लेकर एक हारे हुए प्रतियाशी की सला से सड़क निर्मान की बज़ट योजना बनाई गई ये सरकार क्या हारे हुए नैता को जनपृति निदी मानती है ऐसा नहीं होना चाहिए था इस सरकार को पावंत कर देना चाहिए मैं इस मामले में स्पीकर का संरक्षन चाहता हूँ कि वोईस पर जवाब मांगे और इन योजनाओं को पास कराने से पहले मद्दान करा है इस दोरान जूली ने सरकार से पूछा कि सरकार बजट योजनाओं पर मद्दान कराने से क्यों डर रही है स्पीकर साब आप मद्दान क्यों नहीं करवा रहे हैं तमाम खबरों के लिए देखते रहें दनगरीनियू शुक्रिया